Hey everyone, welcome back to Rise and Shine. I wish you all a very happy Lohri and Makar Sankranti. So so, मेरा आज का टॉपिक है जी को कहाँ ज बोलेंगे कहाँ ग बोलेंगे। तो हमें जल्दी से वही तीन लेटर्स को रिकॉल करना है जो हमने सी के बारे में किए थे। But wait hold your horses अभी वीडियो छोड़ के मत जाना क्योंकि इस रूल में एक ट्विस्ट है जो मैं वीडियो के लास्ट में बताने वाली हूँ। तो ध्यान से सुनिएगा। जब भी जी ई आई और वाई के साथ आएगा ये ज की साउंड देगा। For example giant page engine जब जी किसी और लेटर के साथ आएगा तो ये ग की साउंड देगा। For example glove gum goosebumps but अभी ट्विस्ट की बात करेंगे। There are some words in which G is following by E I and Y still G says ग नॉट ज। मतलब कि कुछ ऐसे भी वर्ड्स हैं जिनमें जी से जी ई आई और वाई से पहले आता है, लेकिन वो ज की साउंड नहीं देता, वो ग की देता है। Let's say girl give tiger get right अब ऐसा क्यों है? इसका तो कोई पर्टिकुलर रीज़न नहीं है। देखिए, जब भी हम कोई रूल की बात करते हैं then one percent हमेशा ही एक्सेप्शन रहती है। ओके तो लैंग्वेज जो है वो डिफरेंट डिफरेंट भाषाओं का मिश्रण भी होती है क्योंकि uh, हर लैंग्वेज में दूसरी भाषाओं के शब्दों को भी शामिल किया जाता है। मे बी इसका रीज़न वो भी हो सकता है। So all we need to do here is to work smartly okay अगर जी स्मार्ट है तो हम जी से भी ज़्यादा स्मार्ट हैं। तो मुझे अमिताभ बच्चन की मूवी का वो डायलॉग याद आ रहा है है ना? I don't exactly know the name of the movie but yes उसमें था ना कि अगर सी यू टी कट है तो पी यू टी पट क्यों नहीं है, पुट क्यों है? सो, यही रीज़न है। कुछ चीज़ों में we just need to use our common sense that's it तो I hope आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा एंड इसी तरह की और वीडियोस के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे अपना सपोर्ट दें।